हम ये भली बाती जानते हैं कि जब भी स्वच्छ भारत अभियान की बात आती हैं तो इंदोर का नाम आता ही आता है क्योंकि इंदोर ने स्वच्छता के समझ में अपनी एक विशेश पहचान बनाई है और इंदोर के नागरी किसके अभिनंदन के अधिकारी भी है हमारे इंदोर कई वर्सों से स्वच्छ भारत रैंकिंग में पहले नंबर पर बना हुआ है अब इंदोर के लोग स्वच्छ भारत के इस रैंकिंग से संतोस्मा करके बैठना नहीं चाहते हैं वे आगे बढ़ना चाहते हैं कुछ नया करना चाहते हैं और उन्होंने क्या मन मे उन्होंने वाटर प्लस सीटी बनाए रखने के लिए जी जान से जूटे हुए हैं वाटर प्लस सीटी यानि एशा सहर जहां बीना ट्रिट्मेंट के कोई भी सिवेच किसी सारवजनिक जलसरोत में नहीं डाला जाता यहां के नागरिकों ने खुद आगया कर अपनी नालियों को सीवर लाइन से जोड़ा है स्वच्छता अभियान भी चलाया है और इस विजह से सरस्वती और कान नदियों में गिरने वाला गंदा पानी भी काफी कम हुआ है और सुधार नजना रहा है आज जब हमारा देश आजादी का अमुर्त महुत सो मना रहा है तो हमें याद रखना है कि स्वच्छ भारत अभियान के संकल्प को हमें कभी भी मंद नहीं पड़ने देना है हमारे देश में जितने ज़्यादा शहर वाटर प्लस सिटी होंगे उतना ही स्वच्छता भी बढ़ेगी हमारी नदिया भी साफ होगी और पानी बचाने की एक मान्मिय जिम्मेवारी निभाने के समस्कार भी होगे